हाई आज एक साइस 3.4 का हमें कोश्चन नमबर 1st का 4 नमर कोश्चन देखना है इससे पहले आप लोग 1,2,3 नहीं देखें हैं तो जाके देख लिजेगा और दिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया जाएगा एलिमनेशन मेथद और सब्ट्यूशन मेथद का वो भी देखके ही आईएगा क्योंकि इसमें क्या करना था ना कि इस कोश्चन में हमें सॉल्फ करना था एलिमनेशन मेथद से और सब्ट्यूशन मेथद से 4 कोश्चन दिया गया था चारो कोश्चन को तो हम लोग 1,2,3 कम्प हमारा दिया गया है तो सबसे परले इसको arrange करेंगे किस में fraction से इसको हताएंगे कैसे simple है फॉस्ट वाले equation ये फॉस्ट equation और ये हमारा second equation तो सबसे प्रहले फॉस्ट equation को लो x by 2 plus 2y by 3 is equal to minus 1 इसको अब तुम कैसे लिख सकतो हो नीचे का एलसी हम लोग इतना 6 2 के टेबल में 6 कितना 3 बार में तो 3x प्लस 3 तू जा 6 4y is equal to minus 1 फिर 6 को इधर फे जो गए तो minus 6 हो जाएगा तो 3x plus 4y is equal to minus 6 इसके बाद क्या करेंगे हम लोग यह हमारा equation बन गया हो इसको मान लो equation third ऐसे ही इस equation को भी हम लोग solve करेंगे इस वाले को भी तो यह हमारा क्या है x minus y by 3 second equation है हमारा by 3 इसके नीचे कुछ नहीं तो 1 डाल दो और इसको भी solve करो LC हम लोगे 3 1 से 3 3 बार में तो 3x minus 3 into 3 1 बार में तो y is equal to 3 इस 3 को इधर भेज़ोगे तो 9 हो जाएगा तो 3x minus y is equal to 9 यह हमारा 4 equation हो गया तो अब हमारे पस क्या equation मच गया first second को ना लेके अब हम हर जगे 3 और 4 equation को solve करेंगे तो अब हम relation method लगा सकते हैं तो लिखेंगे by elimination method तो देखो यहाँ पर कि इसमें भी 3x है और इसमें भी 3x है तो अब हम लोग elimination method में क्या करते थे पहले कोई एक variable को same करते थे लेकिन इसमें हमारा पहले से ही same है तो direct हम लोग क्या करेंगे subtract करेंगे subtract भी क्यों करेंगे क्योंकि जो हमारा same है variable का ठीक है वो क्या है कि दोनों का sign same है जब दोनों का sign same होता है तो हम लोग subtract करते हैं और difference रहता है जो same maul अफर variable है तो अगर दोनों का sign difference रहता है तो हम लोग addition करते हैं तो यहाँ पर same दिया गया है दोनों का तो हम लोग subtract करेंगे तो लिखेंगे subtracting equation third from fourth हम लोग subtract करेंगे equation third theology से fourth को तो क्या है हमारे third equation यह जब from का use होता है तो सबसे पहले 4 वाले equation को लेते हैं उसके बाद 3 वाले तो 3x minus y is equal to 9 यह हमारे 4 equation हो गया और 3 equation 3x plus 4y is equal to minus 6 sign change करोगे नीचे वाले का यह plus है तो minus यह plus है तो minus यह minus है तो plus यह cut जाएगा और minus 4y और minus y मिलके minus 5y और plus 9 और plus 6 क्या हो जाएगा 15 तो y is equal to 15 by minus 5 minus 5 उपर लेके चल जाएगा minus तो उपर minus लग जाएगा तो यह cut जाएगा तो कितना बर में तीन बर में वो भी minus में तो y is equal to क्या जाएगा minus 3 यह हमारा y कमान निकल गया अब इसको हम लोग put कर देंगे किस में कोई वी equation में put कर देंगे तुम चाहो तो first में कर सकते हो इंसर में भी कर सकते हो first second में चाहब 3 4 में भी कर सकते हो तो हम इस y कमान को किस में put कर देंगे 4 में तो 4 में हम लोग putting कर देंगे तो लिखेंगे putting इसके बाद यहां से हम लोग सिधे यहां से solve करेंगे ठीक है लिखेंगे putting y is equal to minus 3 in equation fourth in equation fourth 3x minus y is equal to 9 हमारे equation fourth है तो 3x ऐसे ही रहा जाएगा और y के जगाप हम लोग क्या कर देंगे minus 3 is equal to 9 3x और यह minus और यह minus मिलके plus 3 is equal to 9 तो 3x और यह 9 और यह plus 3 इधर आगा तो minus 3 तो 3x is equal to 6 तो x is equal to क्या जाएगा 6 by 3 जब कात होगे तो दो बार में कत जाएगा तो x is equal to 2 हम लोग क्या कि elimination method से हम लोग x का मान निकाल लिए और y का मान निकाल लिए तब इसी question को हमें substitution method से भी solve करना था हमारे पास यह दो equation आया है यह और यह इसी को solve करेंगे substitution method के लिए हमें दोनों में से कोई एक equation के लेके और x y का मान निकालना होगा हम लोग fourth को लेके रखत चलते हैं तो लिखेंगा from चाव तब third को भी लेके x का या y में से किसी एक variable का मान लेके और जो बचा हुए एक equation रहेगा जिसको तुम नहीं लिए हो consider नहीं किये हो उसमें put कर दोगे तो तुम्हारे दोनों variable का मान निकाल जागा तुम चाहो जो तुमको easy लगे three four में से उसमें उसको तुम सबसे पहले ले सकते हो तो हम equation fourth को लेते हैं from equation fourth three x minus three x minus y is equal to nine ठीक है अब देखो तो इसमें हम लो x और y में से x का मान निकालेंगे तो three x इधर ही रहा जाएगा और minus y है ना इसको तुम 9 और minus y इधर है तो प्लस y तो x is equal to क्या हो जाएगा 9 प्लस y और three multiply में इधर हैगा तो divide में नीचे three इसको तुम equation fifth मान लो फिर इसको x का मान को put कर दो equation three में तो लिखो putting equation putting x is equal to 9 plus y बैक्राउंड सांदार है इसलिए problem हो रहा है लेकिन इस पर आप लोग focus मत करिए आप लोग सिर्फ knowledge प्रोकस करिए तो यह हम गाव में बता रहे हैं तो बहुत ज़्यता दिकत हो रही है तो आप लोग सिर्फ knowledge प्रोकस करिए तो x is equal to 9 plus y by 3 ठीक है putting x is equal to 9 plus y by 3 in equation third जो बचा गवा कॉन equation हम लोग 4th को consider के थे अब 3 बचा हुआ था उसमें put कर दो 3 equation का है 3x plus 4y is equal to minus 6 था तो 3 और x के जगह पे 9 plus y by 3 bracket close plus 4y is equal to minus 6 ठीक इसको अब यहां तो कर लाते हैं अच्छे स्वाफ पढ़ता है अब क्या करोगे इस 3 को अंदर लेकिया होगे तो 9 3 जा 27 plus 3y by 3 plus 4y नीचे कुछ नीत 1 है is equal to minus 6 फिर अब तुम क्या करोगे अब इस दोनों का है LCM लोग तो क्या हैगा 3 3 से 3 ऐसे ही नोथ हो जाएगा 27 plus 3y plus 1 के टेबल में 3 3 बार में तो 3 4 जा 12y is equal to minus 6 27 एक मिनट यह 12 और 3 क्या हो जाएगा 15y is equal to और 3 इधर जाएगा तो minus 6 और 3 minus 18 और यह plus 27 था इधर आया तो minus 27 confusion आप लोग नहीं होगे कैसे कियें बहुत easy था हम क्या कियें यह दोनों को sum कियें तो minus 15y और इस 3 को divide में था इधर कियें multiply में तो कितना आ जाएगा minus 18 लिख दियें minus 6 और 3 minus 18 और यह plus 27 था इधर आएगा तो minus 27 इन दोनों को जब sum कर दोगे क्योंकि कि दोनों minus में है तो minus sum हो जाएगा तो minus कितना हैगा 45 और इधर y यह 15 multiply में था इधर आया तो divide में समझ मैं है तो 50 के table से 45 कितना में कतेगा 3 बार में तो y इसकल तो क्या जाएगा minus 3 हम लोग इसमें भी y कमान निकाल लिए जो हमारा minus 3 है इस अब minus 3 को put कर दो किसी भी equation में हम equation 5 में करेंगे आप चाहो तो equation 1st, 2nd, 3rd, 4th किसी भी equation में आप लोग कर सकते हो तो हम equation 5 में कर दते हैं तो लिखेंगे putting putting y is equal to minus 3 in equation 5 ओके 5 equation क्या है हमारा x is equal to बगल में काम चल रहा है sound बहुत जदा आ रहा होगा लेकिन फिर भी आप लोग समझे लास्ट है खता में आप question तो x is equal to क्या हमारा 9 plus y by 3 यह हमारा 50 equation था तो x is equal to 9 plus y के जगा put करेंगे minus 3 by 3 तो x is equal to 9 में सब मैंस 3 जाएगा तो क्या बचेगा? 9 में सब मैंस 3 जाएगा तो क्या बचेगा? 6 और नीचे 3 तो 3, 2, 6, 2 बार में तो x is equal to kya है 2 मतलब subtraction method से भी हमारा x is equal to 2 है और y is equal to minus 3 धेखो same elimination method से अब भी हमारा x is equal to 2 आया था और y is equal to minus 3 आया था तो दोनों मेथास से सेम एंसर आता है आप चाहो जिस से बनाओ लेकिन इस question में में दोनों मेथास से solve करना था एक ही question को तो कर दिये अगर वीडियो समझ में आया तो लाइक करना और इस चैनल को subscribe करना ऐसे ही वीडियो के लिए और बेल आइकोन को जरूर दबाने के आपके पास नहीं होती फीकर सबसे पहले जाए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तर के लिए बाई